गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल food & lifestyle में। तो आज बनाते हैं मखाना काली दाल तड़का, जो कि बनाना बहुत आसान है और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी है। तो चलिए देखते हैं क्या चाहिए। मुझे ही चाहिए ये जो दाल होती है उड़द की, उस तरह से छिलके वाली, वो मैंने आधा कटोरी लिया था और लगभग आधा से थोड़ा कम कटोरी मैंने राजमा लिया था। रात भर भिगा दिया है, सुबह अच्छे से वॉश कर लिया है। और इसके बाद मैं ये दाल और राजमा को डाल देती हूँ एक प्रेशर कुकर में। और डालने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी लगभग एक चम्मच नमक, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसके बाद एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल दिया है, साथ ही साथ एक प्याज को मैंने ऐसे रफली चॉप करके डाल दिया है। और अब डाल देती हूँ लहसुन, लगभग से सात कलियाँ लहसुन की। और डालने के बाद इसमें मुझे पानी डालना है, तो इतने में लगभग मैंने एक ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाला है। और इसके बाद प्रेशर लगा के इसको मैं अच्छे से तीन चार सीटी तक पका ले। अब मैंने चढ़ा दिया है एक कढ़ाई गैस पे और उसमें लगभग एक चम्मच डाल दूंगी मैं देसी घी और इसमें लगभग आधा कटोरी मखाना लिया है। और इसके बाद इसको डाल के मैं इसमें अच्छे से इसको फ्राई करूँगी, बिल्कुल करारा होने तक। इसमें अच्छा सा कलर आ जाएगा। और ये मखाना लगभग एक से दो मिनट में बिल्कुल ये करारा हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने इसको भून के अच्छे से रेडी कर लिया है। तो अब ये बिल्कुल रेडी हो गया है। अब दे देख लेते हैं मेरी दाल कैसी हो गई है। तो दाल देखिए मैं ढक्कन खोल के चेक कर ली हूँ, ये बिल्कुल परफेक्ट है। इस तरह से एकदम अच्छे से घुल गई है। अब मैं गैस ऑन कर देती हूँ और इसमें एक बॉयल लेने देते हैं। उसके साथ ही साथ मैं डाल दूँगी लगभग इसमें एक बड़ा चम्मच मक्खन का। मक्खन से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो अब इसको डालने के बाद मैं इसमें अच्छे से इसको घोटना है और इसमें देखिए बॉयल आना शुरू हो गया है। और लगातार इसको मैं घोटते हुए लगभग छः से सात मिनट इसी में पकाना है मीडियम आंच पे। और गाइस ये धीमी धीमी मीडियम आंच पे अच्छे से ये पकना शुरू हो गया है। देखिए कितना अच्छा इसमें थिकनेस आ गई है। अब मैं इसमें डाल दूंगी मखाना जो मैंने रोस्ट करके रखा है वो डाल दिया है। और इसके बाद इसको भी मैं इसी में चला लेती हूँ। दो से तीन मिनट मीडियम आंच में इसी में पकने देते हैं। गाइस ये बहुत ही टेस्टी दाल है, एक बार आप बनाएंगे तो आप बार-बार इस दाल को बना के खाएंगे, क्योंकि ये सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो इस तरह से मैंने इसको अच्छे से छः से सात मिनट पका लिया है। गैस को बंद कर देते हैं। अब चढ़ा देते हैं गैस पे एक पैन और इसमें डाल देंगे लगभग आधा चम्मच मक्खन का और इसको थोड़ा सा मेल्ट हो जाने देते हैं। तो देखिए अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब मैं डाल दूंगी इसमें लहसुन मैंने बारीक कट के रखी है, लगभग एक बड़ा चम्मच। और डालने के बाद इसको मुझे धीमी आंच में अच्छे से गोल्डन फ्राई करना है। तो देखिए इस तरह से बढ़िया सा मक्खन वाला लहसुन, इसका जब तड़का लग जाता है तो दाल एकदम स्वाद इसका बदल जाएगा। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगती है। इसको मैंने स्टीम राइस के साथ बनाया है फ्राई करके। देखिए लहसुन मेरा अच्छे से फ्राई होना शुरू हो गया है, कलर कितना बढ़िया आ गया है। अब इस टाइम पे डाल दूंगी आधा चम्मच जीरा और इसको भी मैं अच्छे से भूनूंगी ताकि लहसुन और जीरा भुन जाए। अब इसमें डाल देंगे साथ ही साथ हींग। हींग डाला है लगभग मैंने आधा चम्मच और इसको बाद गैस को मैं बंद कर देती हूँ और इसमें थोड़ा सा सारी चीज़ें मिक्स कर लेंगे। अब मैं डाल दूंगी लगभग एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और डालने के बाद मैं तुरंत इसको दाल जो बना के रखी थी उसमें इस तड़के को लगा दिया है। तो देखिए कितनी बढ़िया से मेरी ये मखाना काली दाल बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। गाइस अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो thank you, thank you so much.